हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल online iti पर। Student, Visvesvaraya National Institute of Technology Nagpur, जो कि भारत सरकार द्वारा संचालित nit कॉलेज है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान है, यहाँ पर नॉन टीचिंग स्टाफ के कई पदों पर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट, आईटीआई और ट्वेल्थ पास कैंडिडेट्स के लिए परमानेंट जॉब वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी हुआ है। और आज की इस वीडियो में हम ट्वेल्थ पास और आईटीआई पास कैंडिडेट्स के लिए निकाली गई पोस्ट की संपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं और बताने वाले हैं कि इस वैकेंसी में आप किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं और क्या अन्य जानकारियां इस वैकेंसी के नोटिफिकेशन में दी गई है। सब जानकारी आपको मिलेगी आज की वीडियो में। जैसा कि स्क्रीन पर आपको इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन नजर आ रहा है, अगर ये नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर वहां पर आपको अन्य कई वैकेंसीज की जानकारी भी मिलने वाली है। ठीक है, अगर बात करें इस वैकेंसी में निकाली गई पोस्ट की, तो आप देख सकते हैं ट्वेल्थ पास और आईटीआई पास कैंडिडेट्स के लिए जो पोस्टें निकाली गई है वो नीचे की ओर आप देख सकते हैं staff in non teaching cadre in group C के आ, वाले सेक्शन में। यहाँ पर ऑफिस अटेंडेंट और लैब अटेंडेंट की जो पोस्टें निकाली गई है कुल 20 पोस्टें निकाली गई है। वहीं जूनियर असिस्टेंट की 13 पोस्टें निकाली गई है, सीनियर असिस्टेंट की 5 पोस्टें निकाली गई है, स्टेनोग्राफर की 3 पोस्टें निकाली गई है, सीनियर स्टेनोग्राफर की एक पोस्ट निकली है, टेक्नीशियन के 30 पदों पर भर्ती निकली है, सीनियर टेक्नीशियन की 15 पोस्टों पर भर्ती निकली है। और ये जो पद मैंने आपको कुल बताए हैं अलग-अलग कैटेगरी वाइज इनका वर्गीकरण आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। आगे बात करते हैं और जानते हैं इस नोटिफिकेशन में। आगे मैं बता दूं आपको सिलेक्शन प्रोसीजर इस वैकेंसी में क्या रहने वाला है। अप्लाई करने के बाद कैंडिडेट्स के फॉर्म्स की स्क्रूटनी की जाएगी, अलग-अलग सेलेक्ट किया जाएगा। इसके बाद जो कैंडिडेट्स जिन्होंने अप्लाई किया है उनको रिटन एग्जाम देना होगा। ठीक है, रिटन एग्जाम आप सबका होगा। रिटन एग्जाम के बाद सेलेक्टेड कैंडिडेट्स को स्किल टेस्ट देना पड़ेगा। स्किल टेस्ट और रिटन टेस्ट में फाइनली पास होने के बाद कैंडिडेट्स को फाइनल सिलेक्शन दे दिया जाएगा। ठीक है, जो रिटन टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाला होगा, यानी एमसीक्यू होगा और इसकी अवधि दो घंटे की रहेगी। ठीक है, रिटन टेस्ट में पास होने के बाद जैसा मैंने आपको बताया आपका स्किल टेस्ट होगा और जो स्किल टेस्ट होगा ये एक घंटे का रहेगा। ठीक है, इस तरीके से कैंडिडेट्स का सिलेक्शन किया जाएगा। रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट की जो वेन्यू है, जो एग्जाम सेंटर है, इसकी सूचना बाद में पब्लिश की जाएगी यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर। ठीक है, अन्य जानकारी भी वो यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप देख सकते हैं। ठीक है, इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करने की जो फॉर्म फीस है वो जनरल ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए चार सौ रुपये रखी गई है। वहीं अगर आप S C, S T, EWS, PWD candidate है तो आपको किसी प्रकार की कोई फीस का भुगतान इस वैकेंसी के फॉर्म के लिए नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, अगर आप एक से अधिक पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको उस अप्लाई की गई अतिरिक्त पोस्ट के लिए अतिरिक्त भुगतान करना पड़ेगा। ठीक है, अगर बात करें इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करने की, तो अप्लाई करने के लिए आपको ऑनलाइन इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना पड़ेगा यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर, जो कि मैं आपको आगे बताने वाला हूं। इसके अलावा मैं अप्लाई करने के लिए जो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जहां से आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट आप देख सकते हैं, यहाँ पर इस तरीके से आपको वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पर न्यूज़ एंड इवेंट में करंट ओपनिंग वाले सेक्शन में आपको जाना है। करंट इसमें जाने के बाद इस तरीके से सेक्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे non teaching cadre staff recruitment की वैकेंसी पब्लिश हो रखी है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से recruitment 2022 non teaching cadre staff at VNIT का पूरा ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पर नीचे की ओर आप देखेंगे online prescribed application form for the direct recruitment for non teaching staff, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए जो प्रोसेस है वो यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपको रजिस्ट्रेशन अपने आप का करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको इस वैकेंसी के लिए जो आपकी एप्लीकेशन फीस है उसका पेमेंट करना है। अगर आप एस सी एस टी में तो आपको कोई पेमेंट नहीं करना है। इसके बाद आपको जो आपने रजिस्ट्रेशन के दौरान लॉगिन आईडी जनरेट की थी लॉगिन कर लेना है और जो डिटेल्स यहाँ पर फॉर्म खुलने के बाद मांगी जाएगी वो सब फिल कर देनी है। ठीक है, फिल करने के बाद आपको फॉर्म भर देना है। आप फीस का पेमेंट कर चुके होंगे आपको वेबसाइट पर, उसके बाद आपका जो फॉर्म है वो फिल कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपका जो फॉर्म है इसकी प्रिंट आउट कर लेनी है। प्रिंट आउट करने के साथ ही आपने जो डॉक्यूमेंट अटैच किए हैं, अपलोड किए हैं, उनकी भी प्रिंट निकलवा लेनी है और उनको सेल्फ अटेस्टेड करके ये सारे डॉक्यूमेंट्स, ये एप्लीकेशन फॉर्म और फीस की रसीद, तीनों ही चीजें आपको ये बाय पोस्ट यहाँ पर दिए हुए एड्रेस पर कोरियर करनी है, पोस्ट करनी है। ठीक है, ये जो पोस्ट है ये आपको 2 जनवरी 2023 तक वहां पर पहुंचानी है। आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म भरने की लास्ट डेट है वो 27 दिसंबर 2022 है। जो मैंने आपको बताया ऑनलाइन फॉर्म भरना, ऑनलाइन फॉर्म भरने की डेट तो रहेगी 27 दिसंबर 2022 और जो आप उसकी प्रिंट निकालेंगे और डॉक्यूमेंट को जो सेंड करेंगे हार्ड कॉपीज, उसकी जो डेट रहेगी वो 2 जनवरी 2023 रहेगी। ठीक है, तो आपको रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स जो अटैच करे थे आपने वो सारे और एप्लीकेशन फॉर्म रसीद के साथ सेंड कर देना है एड्रेस पे। एड्रेस यहाँ पर लिखा हुआ है the registrar Visvesvaraya National Institute of Technology South Ambazari Road Nagpur, यहाँ पर पिन कोड भी दिया हुआ है। ठीक है, तो इस पर आप अपना फॉर्म भेज सकते हैं तीन जनवरी तक। ठीक है, इसके बाद आप देखेंगे इस वैकेंसी के लिए जो पोस्ट है उनमें क्या क्या योग्यताएं मांगी गई है। सबसे पहले जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट पर केवल बारहवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो बारहवीं के बाद आपका जो स्पीड टेस्ट होगा टाइपिंग का, उसमें आपको 35 वर्ड पर मिनट मिनिमम टाइपिंग आनी चाहिए। ठीक है, इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए आपको 27 वर्ष से ज़्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए और आपको सिलेक्ट होने के बाद एक वर्ष का प्रोबेशन पीरियड रहेगा। आगे बात करते हैं सीनियर असिस्टेंट की पोस्ट पर। इस पोस्ट के, के लिए अप्लाई करने के लिए आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन बारहवीं होनी चाहिए और टाइपिंग स्पीड आपकी 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। ठीक है, computer word processing and spreadsheet पर भी आपको काम करना आना चाहिए। ठीक है, इसका जो पेमेंट है वो बावन सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ रुपये के लगभग है और ग्रेड पे आपका चौबीस सौ रहेगा सीनियर असिस्टेंट की पोस्ट पर। इस वैकेंसी पर अप्लाई करने के लिए जो आपकी एज लिमिट है वो तैंतीस वर्ष मानी गई, यानी तैंतीस वर्ष से कम कैंडिडेट उम्र के कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, केवल बारहवीं पास, ठीक है। आगे बात करते हैं स्टेनोग्राफर की पोस्ट पे। स्टेनोग्राफर की पोस्ट का जो पे बैंड है वो बावन सौ से बीस हजार दो सौ के लगभग है और जो ग्रेड पे आपका चौबीस सौ ग्रेड पे है, पे लेवल चार, ठीक है। और इसमें जो योग्यता मांगी गई है वो मांगी गई है बारहवीं। इसके बाद आपको शॉर्ट हैंड आना चाहिए, जो कि शॉर्ट हैंड में आपकी स्पीड होनी चाहिए अस्सी वर्ड पर मिनट, ठीक है। तो बारहवीं और शॉर्ट हैंड अगर आपको आता है तो इस वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसमें भी जो एज लिमिट है वो सत्ताईस वर्ष अधिकतम मानी गई है, सत्ताईस वर्ष से कम आयु के कैंडिडेट स्टेनोग्राफर की पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर स्टेनोग्राफर की पोस्ट पर वैकेंसी है, इसका ग्रेड पे अट्ठाईस सौ रुपए है। इसमें भी ट्वेल्थ प्लस शॉर्ट हैंड में स्पीड सौ मांगी गई है, सौ वर्ड पर मिनट, ठीक है। इसमें जो कैंडिडेट्स हैं उनकी अधिकतम आयु तैंतीस वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। आप इस कैंडिडेट इस इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं टेक्नीशियन की पोस्ट पर। टेक्नीशियन टेक्नीशियन की पोस्ट पर जो पे बैंड है वो बावन सौ से बीस हजार दो सौ के लगभग है और ग्रेड पे है वो दो हजार रुपये का है, पे लेवल तीन है। इस वैकेंसी पर अप्लाई करने के लिए आपको ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। सॉरी, मैं इसमें कई सारी इसमें योग्यताएं मांगी गई है, मैं एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहली जो योग्यता है वो है ट्वेल्थ पास, ठीक है, और साइंस से स्ट्रीम से आपके साठ प्रतिशत अगर हैं तो आप टेक्नीशियन की पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखी है और आपने एक वर्षीय या दो वर्षीय आईटीआई कर रखी है, ठीक है, और जो ट्वेल्थ है आपकी वो पचास प्रतिशत से है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आपने टेंथ पास कर रखी है साठ प्रतिशत अंकों के साथ, केवल टेंथ पास अगर आपने कर रखी है, ठीक है, और आपकी आईटीआई हो रखी है दो वर्षीय आईटीआई ट्रेड में, तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स भी इस पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इस टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए कई सारी आ, प्रकार से आप अप्लाई कर सकते हैं, योग्यता के कई सारे इसमें बताए गए हैं। ट्वेल्थ पास है, अगर आप टेंथ पास है तो साठ प्रतिशत हो, सारी चीजें आप पढ़ के अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। इस पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए मिनिमम सॉरी मैक्सिमम जो आयु मांगी गई है वो सत्ताईस वर्ष मांगी गई है। सत्ताईस वर्ष से कम आयु के कैंडिडेट इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं टेक्नीशियन की पोस्ट पर, ठीक है। इसमें सेलेक्ट होने के पश्चात आपको एक वर्ष का प्रोबेशन पीरियड होगा, यानी एक वर्ष तक आपकी को प्रोबेशन के रूप में काम करना पड़ेगा, एक वर्ष के बाद आपको परमानेंट कर दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं सीनियर टेक्नीशियन की पोस्ट पर, जिसकी जिसका ग्रेड पे है चौबीस सौ और पे लेवल है चार। इसके लिए भी सेम वही एलिजिबिलिटी मांगी गई है जो ऊपर वाली पोस्ट पे मांगी गई थी, इसको आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बता दूं, इसमें जो एज मैक्सिमम मांगी गई मांगी गई है वो है तैंतीस वर्ष, यानी तैंतीस वर्ष से कम आयु के कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये तो बात हुई पोस्ट की और उसमें योग्यताओं की, इसको आप अच्छे से जरूर पढ़ लें जिससे कि आपको सारी जानकारी अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि S C S T O B C वाले कैंडिडेट्स को एज में छूट मिलेगी, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल के अनुसार होगी। मैं आपको मोटा मोटा बता देता हूं, एस सी और एस टी के जो कैंडिडेट है उनको पांच वर्ष की छूट मिलेगी, ओबीसी वाले जो कैंडिडेट हैं इनको तीन वर्ष की छूट मिलेगी। अगर आप विकलांग हैं तो आपको ये छूट अधिकतम दस वर्ष तक की मिल सकती है, ठीक है। ये जो आपको फॉर्म के लिए जो लास्ट डेट है वो 27 दिसंबर मैंने आपको ऑलरेडी बताई दी है। इसके बाद अन्य जानकारियों पर आते हैं। मैं आपको बता दूं, अगर इस वैकेंसी के फॉर्म को भरने में आपको किसी प्रकार की कोई तकलीफ है, किसी प्रकार की आपसे कोई त्रुटि चल रही है, कोई जानकारी आपसे मिस हो रही है, तो आप यहाँ पर मेल आईडी दी हुई है, इस पर मेल करके आप अपनी परेशानी भेज सकते हैं, जो जहाँ से आपको जवाब मिल जाएगा। तो कैंडिडेट्स, उम्मीद है कि इस वैकेंसी से संबंधित सारी जानकारी मैंने आपको मोटी मोटी जानकारी आपको समझा दी है। अगर आपको डिटेल्ड में इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करके देख लें। इस वैकेंसी में मैंने आपको बताया ट्वेल्थ पास और आईटीआई पास के लिए एक शानदार मौका है परमानेंट वैकेंसी जॉब पाने का। ठीक है, अगर आप रेगुलर जॉब सर्च कर रहे हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि आपको परमानेंट वैकेंसीज के नोटिफिकेशन रेगुलर मिलते रहें। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो जरूर कर लें और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी जरूर ज्वाइन कर लें। मिलते हैं आगे इसी तरह की वीडियो में। Take care.